Altitude of a triangle. Triangle के एल्टीट्यूड से क्या मुराद है? एल्टीट्यूड हाइट को कहते हैं। तो आज की वीडियो में हमने सीखना है कि किसी Triangle के एल्टीट्यूड्स को कैसे कंस्ट्रक्ट किया जाता है। इसके लिए हमें एक Triangle गिवन है, Triangle A B C. Construction step में लिखते हैं given a Triangle A B C. अब हमने इसके साइड्स का एल्टीट्यूड ड्रॉ करना है, यानी कि परपेंडिकुलर हाइट ड्रॉ करनी है। हाइट हमेशा परपेंडिकुलर ही होती है, तो इसके लिए क्या करेंगे, हम कंपास ले आते हैं और for example side B C का एल्टीट्यूड ड्रॉ करना है तो इसका अपोजिट जो वर्टेक्स है, वर्टेक्स ए, इसके ऊपर हम अपने कंपास को रखेंगे और इसको मुनासिब सा खोलना है। इतना खोलना है कि इससे हम साइड बी सी के ऊपर एक आर्क ड्रॉ कर सकें। इस तरह से कि इस तरह से आर्क ड्रॉ करना है कि साइड बी सी के दोनों साइड्स को ये इंटरसेक्ट करे। अब इस केस में इंटरसेक्ट नहीं कर रहा, इसका मतलब मुझे कंपास का साइज थोड़ा सा छोटा करना होगा। तो यहाँ से इसका रेडियस थोड़ा सा कम कर देते हैं। अब इसके बाद इतना रेडियस रख के हम एक आर्क ड्रॉ करते हैं। तो इस केस में भी ये दोनों साइड्स पे इंटरसेक्ट नहीं कर रहा, तो कंपास को यहाँ से हटा देंगे और स्केल की मदद से साइड बी सी को थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं। इसके बाद स्केल को यहाँ से हटा देंगे, कंपास ले आएंगे और अब कंपास की मदद से इसके ऊपर हम आर्क ड्रॉ करते हैं इस तरह से कि ये इसको दो पार्ट्स पे कट करें। जिन पॉइंट्स पे ये कट कर रहे हैं, इस पॉइंट को हम P कह देते हैं और इस पॉइंट को Q कह देते हैं। इसको स्टेप्स में लिख लेंगे। With A as centre and suitable radius, draw an arc cutting BC at two point P and Q. A को सेंटर रखते हुए हमने सूटेबल रेडियस का एक आर्क ड्रॉ किया जो साइड BC को, जिसको हमने आगे प्रोड्यूस किया था, दो पॉइंट्स पे कट कर रही है। नेक्स्ट स्टेप है, हम कंपास ले आएंगे और कंपास को पॉइंट P के ऊपर रखते हैं जहाँ पे ये BC को कट कर रहा था। इसके ऊपर रख के कंपास को हमने खोलना अपने आर्क, जो हमारे पास आर्क PQ है, इसके हाफ से ज़्यादा, या यूं कह लें कि जो PQ लाइन बन रही है P से Q तक, इस लाइन के हाफ से ज़्यादा इसको ओपन करेंगे और उसके बाद पॉइंट P पे रखते हुए एक आर्क ड्रॉ कर देंगे और इसी तरह से पॉइंट Q पे रखते हुए हम दूसरी आर्क ड्रॉ करेंगे। हाफ से ज़्यादा खोलने के बाद इसके साइज़ को, इसके रेडियस को चेंज नहीं करना। ये दो आर्क्स जिन पॉइंट्स पे एक दूसरे को कट कर रहे हैं, इस पॉइंट को आर कह देते हैं। इसके बाद स्केल की मदद से पॉइंट ए को ज्वाइन करेंगे इस पॉइंट आर के साथ एक रे की मदद से। ये जो रे है ये परपेंडिकुलर होगा साइड BC के ऊपर। हम इसकी मदद से चेक भी कर सकते हैं प्रोट्रैक्टर की मदद से। तो ये एग्जैक्टली 90 डिग्री का एंगल बना रहे हैं, यानी कि परपेंडिकुलर है।
तो इसी परपेंडिकुलर डिस्टेंस को Triangle का एल्टीट्यूड या हाइट कहा जाता है। अब इसी तरह से बाकी दो साइड्स का भी हम ड्रॉ करेंगे। इससे पहले इस स्टेप को यहाँ पे लिख लेते हैं। With P as center and radius greater than half of PQ, draw an arc. Now with Q as center and the same radius, draw another arc, cutting the previously drawn arc at R. हमने क्या किया, A को सेंटर, सॉरी P को सेंटर रखते हुए इस लाइन PQ के हाफ से ज़्यादा कंपास को खोला और यहाँ पे एक आर्क लगा दी। उसके बाद पॉइंट Q पे सेम रेडियस रखते हुए एक आर्क ल-, एक और आर्क लगा दी जो पहली आर्क को पॉइंट R पे कट कर रही है। Join A with R, cutting BC at L. हमने A को पॉइंट R से ज्वाइन किया जो कि BC line segment को पॉइंट L पे कट कर रही है। नेक्स्ट हम कंपास को पॉइंट B के ऊपर रखेंगे और अब हमने एल्टीट्यूड ड्रॉ करना है AC का। तो इसके लिए इसको मुनासिब से खोलेंगे और उसके बाद एक आर्क लगा देंगे इस तरह से कि ये इस साइड AC को दो पॉइंट्स पे कट कर रहे हैं। यहाँ पे ये दो पॉइंट्स पे कट कर रहे हैं, हमें इस साइड को आगे एक्सटेंड करना नहीं पड़ा। इसके बाद कंपास को यहाँ से इस पॉइंट पे ले आएंगे जहाँ पे लाइन AC को ये कट कर रहा है और इसके लेंथ के हाफ से ज़्यादा कंपास को ओपन करेंगे और उसके बाद दोबारा से सेम यही प्रोसेस रिपीट करना, ऊपर एक आर्क लगा देना है और दूसरे पॉइंट पे रखते हुए भी यहाँ पे एक आर्क लगा देना है। कंपास को यहाँ से हटा देंगे। इसके बाद स्केल की मदद से पॉइंट बी को ज्वाइन करेंगे इस पॉइंट के साथ। इस पॉइंट को एम कह देते हैं। अब लास्ट में सी पॉइंट के ऊपर रखते हुए सेम इसी प्रोसेस को रिपीट करेंगे। यहाँ पे आर्क लगा देंगे इस तरह से कि ये दो पॉइंट्स पे कट करें। हमें इस साइड को भी आगे एक्सटेंड करना पड़ा है क्योंकि एक मुनासिब रेडियस का आर्क ड्रॉ करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा था, इसलिए हमने इसको एक्सटेंड किया। साइड ए बी को भी हमने एक्सटेंड किया है ताकि हम आसानी से एक मुनासिब रेडियस का आर्क ड्रॉ कर सकें। इसको एक्सटेंड किए बगैर ड्रॉ करना मुश्किल हो रहा था। तो अब इसके बाद यहाँ पे इस तरह से आर्क लगा देंगे। फिर जिस पॉइंट पे ये इस लाइन सेगमेंट को कट कर रही है इस पॉइंट पे रखते हुए इसके हाफ से ज़्यादा ओपन करेंगे और सेम यही प्रोसेस रिपीट करेंगे। इस लाइन के ऊपर एक आर्क लगा देनी है और दूसरे पॉइंट पे रखते हुए भी हमने एक आर्क लगा देनी है। ये दोनों आर्क जिस पॉइंट पे एक दूसरे को कट कर रहे हैं इस पॉइंट को एन कह देते हैं। तो जब हम एन को सी से ज्वाइन करेंगे तो ये हमारे पास एल्टीट्यूड आए, आ जाएगा साइड ए बी का। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि जो तीनों एल्टीट्यूड जो हैं वो एक पॉइंट पे मीट कर रहे हैं। तो इस पॉइंट को हम एच कह देते हैं जहाँ पे ये Altitudes मीट कर रहे हैं। इसको स्टेप्स में लिख लेंगे।
From B and C draw the altitudes BM and CN respectively. B और C पॉइंट से हमने Altitudes ड्रॉ कर लिए। The altitudes meet each other at point H. जो सारे Altitudes हैं वो एक दूसरे को पॉइंट H पे मीट कर रहे हैं। Hence the altitudes of the triangle are concurrent. जो Triangle के Altitudes हैं वो concurrent है, यानी कि तीनों एक ही पॉइंट से गुजर रहे हैं। The point of concurrency of altitudes is called orthocenter. जो Altitudes का पॉइंट ऑफ कंकरेंसी है, वो जो मीटिंग पॉइंट है, इसको ऑर्थोसेंटर कहा जाता है। इस तरह से हम किसी भी गिवन Triangle के साइड्स का एल्टीट्यूड ड्रॉ कर सकते हैं।